हमारे संबंध आसियान के साथ वास्तव में अच्छे से बढ़ रहे हैं। आसियान दक्षिण पूर्व एशिया के देशों का संगठन है जिसमें म्यांमार, वियतनाम, लाओस, थाईलैंड, कंबोडिया, फिलीपींस, ब्रुनेई, मलेशिया, सिंगापुर, इंडोनेशिया आदि शामिल हैं। आसियान क्षेत्र में विदेशी निवेश को आकर्षित करने और दक्षिण पूर्व एशिया में आर्थिक वृद्धि को बढ़ावा देने के लिए कर प्रोत्साहन की भरमार है। चलिए सिंगापुर से शुरू करके 5 प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं पर ध्यान केंद्रित करते हैं। सिंगापुर में 3 साल तक के स्टार्टअप्स के लिए यदि आय सिंगापुर डॉलर 1 लाख से कम है तो कर शून्य है और कॉरपोरेट के लिए केवल 17% कर है। इसके अलावा यह पूरे एशिया में पारिवारिक कार्यालयों और निवेश के लिए एक आकर्षित स्थल है। आसियान की दूसरी प्रमुख अर्थव्यवस्था मलेशिया है। इसमें निवेश कर भत्ते, पुनर्निवेश भत्ते और 5 से 10 वर्षों के लिए पूंजीगत खर्च पर 70 से 100% कर छूट है। आगे चलें थाईलैंड की ओर। थाईलैंड में निवेश प्रोत्साहन नीति के साथ साथ बहुत सारी कर छुट्टियां हैं और 8 साल की कॉरपोरेट आयकर छूट की विशिष्ट योग्यताएं हैं। फिर चलिए इंडोनेशिया की ओर। इंडोनेशिया में विशिष्ट क्षेत्रों के लिए बहुत सारे कर भत्ते और छुट्टियां हैं। इसके साथ ही 5 से 15 वर्षों के लिए कॉरपोरेट आयकर में 10 से 100% की कमी होती है। आगे चलें फिलीपींस की ओर। क्रिएट एक्ट के तहत फिलीपींस में विशेष कर दर है जो कॉरपोरेट कर दर को 25% कम करने की अनुमति देती है।